अभी हम सीखेंगे कि विंडोज़ बेस्ड कंप्यूटर पे हम किसी ड्राइव को हाइड कैसे कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी my computer का फोल्डर खोल रखा है, जिसमें से मेरे पास तीन ड्राइव्स विजिबल हैं, local disk C, local disk D and local disk E. Suppose मुझे लोकल डिस्क सी को यहाँ से हाइड करना है, उसके लिए आपको स्टार्ट पे क्लिक करके सर्च बॉक्स में टाइप करना है एडिट ग्रुप पॉलिसी। आप देख सकते हैं इसके बिल्कुल टॉप पे एक ऑप्शन दिख रहा है एडिट ग्रुप पॉलिसी। यहाँ पे क्लिक करने पे एक न्यू विंडो खुलेगी जिसका टाइटल है लोकल ग्रुप पॉलिसी एडिटर। ये विंडो दो पार्ट्स में डिवाइड है। इसके लेफ्ट साइड पे आपको लास्ट ऑप्शन पे जाना है एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट। इस पे दो बार क्लिक करने पे इसके सब ऑप्शंस खुलेंगे, जिसमें से आपको विंडोज़ कंपोनेंट्स पे दो बार क्लिक करना है। इस पे दो बार क्लिक करने पे इसके सब ऑप्शंस में से आपको विंडोज़ एक्सप्लोरर पे क्लिक करना है। विंडोज़ एक्सप्लोरर पे क्लिक करने के बाद राइट साइड पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। इसमें से आपको क्लिक करना है hide these specified drives in my computer. इस ऑप्शन पे दो बार क्लिक करने पे एक न्यू विंडो खुलेगा, जिसमें से आपको इनेबल्ड पे क्लिक करना है। इनेबल्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एक कॉम्बो बॉक्स है जिसमें रिस्ट्रिक्ट ऑल ड्राइव्स दिख रहा है। इस पे क्लिक करने पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे, जिसमें से आपको सिलेक्ट करना है रिस्ट्रिक्ट सी ड्राइव ओनली। उसके बाद अप्लाई पे क्लिक करिए और ओके पे क्लिक करिए। ये करने के बाद आप my computer पे जाके राइट क्लिक करके रिफ्रेश करेंगे तो अभी आपको लोकल डिस्क सी यहाँ पे नहीं दिख रहा है। सपोज मुझे उसको दोबारा दिखाना है तो आप दोबारा से उसी विंडो में जाइए, again hide these specified drives in my computer पे दो बार क्लिक करिए और यहाँ से आप डिसेबल्ड पे क्लिक करिए। अप्लाई करने पे और ओके करने पे आप दोबारा वापस जा करके जब कंप्यूटर पे जाके एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं लोकल डिस्क सी वापस दिखना शुरू हो चुका है। आपको नॉलेज के लिए एक बात बताना चाहता हूँ, ये ऑप्शंस विंडोज़ 10 में भी ऐसे ही खुलता है, मगर यहाँ हमने विंडोज़ एक्सप्लोरर पे क्लिक करा है, वहाँ पे ये ऑप्शन फाइल एक्सप्लोरर के रूप में दिखेगा। सो इस तरह से हम अपने कंप्यूटर में ड्राइव्स को हाइड या अनहाइड कर सकते हैं।